Hello everyone, this is Abhishek Rana. Welcome you all to your favourite YouTube channel Rai Educational. Rai Educational channel पे आप सभी भाई बंधुओं का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, LT ग्रेड भर्ती विशेष में चर्चा करनी इस वीडियो में। काफ़ी दिनों से आप लोगों के कमेंट आ रहे थे कि सर LT ग्रेड के बारे में आप कोई न्यूज़ क्यों नहीं दे रहे हैं, अपनी चर्चाएँ करिए इस पे, LT ग्रेड पे आगे क्या हो सकता है सर उसके बारे में बताइए। तो काफ़ी लोग चिंतित है इसको लेकर। तो LT ग्रेड भर्ती विशेष के बारे में कई इंपॉर्टेंट न्यूज़ अपडेट हैं जो अलग-अलग न्यूज़पेपर के थ्रू हैं और एक दो दिन पहले से सराउंडिंग में हमारे चारों तरफ हैं और आज मॉर्निंग के न्यूज़पेपर में जो प्रमुखता से हैं, जैसे विवादित विषय में ही सबसे अधिक पदों पर भर्ती, रिजल्ट और सत्यापन के लिए धरना आज, LT ग्रेड परीक्षा निरस्त कराने का कैंडल, मतलब आपस में ही दो टुक में बटे हुए हैं। यहाँ पर निरस्त की बात की जा रही है और यहाँ पर रिजल्ट और सत्यापन के लिए धरना करने की बात की जा रही है। तो LT ग्रेड भर्ती के विभिन्न मुद्दों पर चर्चा करेंगे और आगे क्या होगा इसके बारे में विश्लेषित चर्चा इस वीडियो में होगी। तो जितने मित्र LT ग्रेड भर्ती से रिलेटेड हैं उन तक ये न्यूज़ वीडियो जरूर पहुंचाइएगा और वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए विश्लेषित वीडियो शुरू करते हैं। तो पहले मैं इस न्यूज़ से स्टार्ट करूंगा कि LT ग्रेड परीक्षा निरस्त कराने को कैंडल मार्च। आप सभी पता है कि एलटी में 29 जुलाई पिछले साल 2018 को ये आपकी LT ग्रेड की परीक्षा हुई थी और रिज़ल्ट आते आते लगभग साल भर होने की कगार पे था कुछ दिन पहले, और फिर छोटे छोटे विषयों के परिणाम निकाले गए। क्यों? क्योंकि आपने धरने इतने ज़्यादा दिए और आयोग पर दबाव बनाया गया उसको लेकर। तो आपके धरने और प्रेशर की वजह से उन्होंने ये कदम उठाया। और पहले ही विधि का अड़चन विधि का अड़चन कह रहे थे, लेकिन किसी को पता नहीं था कि विधि का अड़चन ऐसी है कि विधि का अड़चन के नाम पर यहाँ पे ठगी की जा रही है, योग्य लोगों की योग्यता का हनन हो रहा है और पीछे से आपके काम हो जा रहा है, लोगों का पैसा और जो भी चीज़ें हैं वो आप लोगों के समक्ष आई, भ्रष्टाचार जो भी है लिप्त हैं वो लोगों के ऊपर केसेज हुए हैं, जेल में गए हैं, वो सारी चीज़ें आप स्पष्ट हैं। उन सभी मुद्दों से इतर होकर बातचीत करूंगा आज इस वीडियो में। LT ग्रेड शिक्षक भर्ती निरस्त की जाए और दो वर्षों में लोक सेवा आयोग की ओर से आयोजित परीक्षाओं की जांच किसी रिटायर्ड जज के पैनल की निगरानी में कराई जाए। ऐसी ही तमाम मांगों को लेकर प्रतियोगी छात्रों ने रविवार को कैंडल मार्च निकाला, यानी कल। इलाहाबाद विश्वविद्यालय की कॉमर्स फैकल्टी से बालसन चौराहे स्थित गांधी प्रतिमा तक कैंडल मार्च निकाला गया। छात्रों ने तय किया कि इन मांगों को लेकर सोमवार सुबह ग्यारह बजे जिलाधिकारी कार्यालय में प्रदर्शन किया जाएगा। और कैंडल मार्च का नेतृत्व कर रहे सुनील मौर्य ने कहा है कि अध्यक्ष एवं सचिव पर कार्रवाई किए बगैर नए परीक्षा नियंत्रक की नियुक्ति सरकार की कार्यप्रणाली पर भी सवाल उठाती है। तो ये तो सीधी और स्पष्ट बात है कि जब तक जो लोग इसमें भ्रष्टाचार में लिप्त हैं उनको सज़ा दिए बगैर नए सचिव की नियुक्ति, देखिए सरकार की भी मंशा है कि जल्द से जल्द भर्ती परिपूर्ण ढंग से कराई जाए, लेकिन सरकार को भी बराबर इस पर एक पैनल और कमेटी बैठानी चाहिए जो इसकी निगरानी करे कि सही चीज़ें, सही क्रियाकलाप अपने तय सीमा सीमा पर कोई भी परीक्षा हो, चाहे LT ग्रेड हो, माध्यमिक चयन की कोई भी परीक्षा हो, चाहे प्राथमिक स्तर पर भी कोई परीक्षा हो, शिक्षा विभाग या कोई भी विभाग हो, उसकी निगरानी अच्छी और पारदर्शी कमेटी पैनल होनी चाहिए जो ये तय करे कि परीक्षा इतने दिन पहले हुई थी, इतने दिन बाद आंसर किया, इतने दिन बाद रिज़ल्ट आया, तो अब होना चाहिए, ज़्यादा देर इसमें विलंब नहीं होना चाहिए। ये सारी चीज़ों को एक सुचारू रूप से क्रमबद्ध तरीके से अगर कराने की कमेटी बैठाई जाए, सरकार के समक्ष ये पेशकश की जाए, सिफारिश की जाए, तो सरकार पे इस पर मंथन करना चाहिए कि हाँ ऐसी एक कमेटी बैठनी चाहिए जो सभी परीक्षाओं को, जैसे अभी आपकी शिक्षक सेवा जो बनी है नई समिति, सभी तीनों स्तरों की ग्रुप ए, ग्रुप बी और ग्रुप सी शिक्षक विभाग में वो नियुक्तियाँ करेगी। ठीक है, बहुत अच्छी बात है। तो वैसी एक विभाग और बनना चाहिए, एक पैनल ऐसा बनना चाहिए योग्य शिक्षाविदों का, जो ये निगरानी करे कि किसी पर्टिकुलर परीक्षा जब आपकी जुलाई में होती है, अगस्त में उसका आंसर की आती है, फिर सितंबर में उसकी रिज़ल्ट आता है, तो अक्टूबर नवंबर में उसकी नियुक्ति प्रोसेस स्टार्ट हो रही है कि नहीं हो रही है, लेट लतीफ़ी का कारण जाने, ताकि जो आपके अभ्यर्थी हैं वो परीक्षा में की पढ़ाई करने के बाद इतनी मानसिक प्रताड़ना झेलने के बाद फिर ये प्रताड़ना झेले जाके वहाँ पे रोज़ धरना दें, तो वो कहीं ना कहीं एक सही बात नहीं निकल कर आती है। और अगली न्यूज़ ऐसी ही है कि रिज़ल्ट और सत्यापन के लिए धरना आज है। तो धरना वाली तो बात तो आप लोगों को समझ में आ गई, लेकिन रिज़ल्ट और सत्यापन की बात क्या है कि रिज़ल्ट यानी कि जितने लोगों के रिज़ल्ट आ चुके हैं और उनके मार्कशीट का जो सत्यापन है, बाकी चीज़ों का सर्टिफिकेट का सत्यापन है, वो कम से कम उतना करके। लेकिन पिछले दिनों हम लोगों ने ये देखा था कि अभी नए सत्र में कोई भी नियुक्तियाँ नहीं होंगी LT ग्रेड शिक्षकों की। और लगभग हमने ये भी देखा था कि 78 प्रतिशत शिक्षकों की कमी है आपके जी आई सीज़ में, गवर्नमेंट इंटर कॉलेज में। तो वो कहीं ना कहीं सरकार के लिए बहुत बड़ा मंथन का विषय है। इसीलिए लगातार आपकी कमेटी जो बन रही है, लगातार आपकी सुनवा बातचीत चल रही है, बैठकें हो रही हैं, तो वो तो चल ही रहा है, लेकिन सरकार को इस पर एक दुरुस्त और एक मजबूत अपना पक्ष सम, सबके समक्ष रखना चाहिए। और ये तो आपको सभी को पता है, एक थोड़े से मौखिक रूप में जान लीजिए कि विवादित विषय में ही सबसे अधिक पदों की भर्ती है। पेपर लीक मामला है, सामाजिक विज्ञान में LT ग्रेड शिक्षकों के अट्ठारह सौ चौवन पदों पर होनी है भर्ती, जो अपने आप में बहुत ही बड़ी पद है, क्योंकि एलटी अगर भर्ती की बात की जाए तो 1800 सबसे ज़्यादा पद हैं आपके विज्ञान सामाजिक विज्ञान में, माफ़ करिएगा सामाजिक विज्ञान में। हिंदी विषय पर भी है विवाद, 1433 पदों पर भर्ती के लिए फंसी हिंदी में भी 1433 पद हैं और यहाँ पे अट्ठारह सौ चौवन पद हैं, जो अपने आप में बहुत ही ज़्यादा पद हैं। और इन्हीं को लेकर सबसे ज़्यादा आपको निकल कर आया है कि इसी में सबसे ज़्यादा धांधली का प्रकरण समक्ष देखने को मिला है। तो सिर्फ जो मैंने पहले बोला उसी पे बात अपनी ये समाप्त करता हूँ कि ये मांग अपनी धरने में ज़रूर रखें कि एक कमेटी ऐसी बनाई जाए जो हर शिक्षा विभाग में जितनी भी नियुक्तियाँ होती है या किसी भी विभाग में होती है, पर्टिकुलर हम लोग को शिक्षा विभाग की अगर बात करूँ तो एक कमेटी ऐसी बैठनी चाहिए जो कोई भी, जैसे तीन स्तर पे आपकी शिक्षा समिति आपने बनाई है, उसी प्रकार तीनों स्तरों की परीक्षाओं में नियुक्ति तक पूरी रूपरेखा तैयार करे, उसकी जांच देखते रहे, उस पर निगरानी रखे कि सही सुचारू रूप से हो रही कि नहीं हो रही है, उसमें सारी औपचारिकताओं को फॉलो किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा है, कहीं भ्रष्टाचार वाली बात तो नहीं है, सारी चीज़ें चलती रहें ऐसे तो कहीं ना कहीं कुछ सुदृढ़ होगा और उसमें मजबूती आएगी। इसी उम्मीद के साथ कि जल्द से जल्द आपके परिणाम आपके समक्ष हों और मेहनत कश अभ्यर्थियों के साथ हमेशा पॉजिटिव रिजल्ट आए। धन्यवाद।